हेलो दोस्तों, टेस्ट बिहार का चैनल में आपका स्वागत है। आज मैंने मटर पोहा की रेसिपी बनाई है, जो सुबह के नाश्ते या फिर शाम के नाश्ते में कभी भी बना सकते हैं दोस्तों। बच्चे को लंच में बना के दे सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों खाने में। और अच्छा लगेगा दोस्तों तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बनाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मटर पोहा बनाने के लिए सबसे पहले तो लो टू मीडियम फ्लेम पे एक कढ़ाई चढ़ाएँगे। और जब कढ़ाई गर्म हो जाए तो उसमें तेल डालना है। जब तेल गर्म हो जाएगा तो उसमें हम लोग सबसे पहले जीरा डालेंगे, साबुत जीरा, फिर थोड़ा सा हींग और ये तेज पत्ता है दोस्तों, लाल मिर्च और थोड़ा सा करी पत्ता, सरसों सरसों का दाना। सरसों क्रैकल होने के बाद हम लोग ये कट किया हुआ थोड़ा सा आलू है, ये आलू डालेंगे। आलू थोड़ा सा बारीक कट कीजिएगा दोस्तों। आलू जब दो मिनट कुक हो जाए दोस्तों तो उसके बाद हम लोग ये लहसुन, अदरक और हरी मिर्च कट किया हुआ इसको डाल देंगे। फिर कट किया हुआ प्याज। और प्याज को हल्का सा सॉफ्ट होने तक इसको कुक करना है। प्याज हल्का सा सॉफ्ट हो जाए तो उस इसमें हम लोग ये मटर जो है दोस्तों, मटर पोहा है तो मटर थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा। मटर डाल के मटर को थोड़ा सा कवर करके कुक करना है। दोस्तों, जब मटर हाफ़ कुक हो जाए उसी इसमें हम लोग ये कट किया हुआ थोड़ा सा टमाटर डाल देंगे और थोड़ा सा शिमला मिर्च। इससे थोड़ा सा पोहा पौष्टिक हो जाएगा, खाने में भी अच्छा लगेगा। इसी इसमें थोड़ा सा हम लोग दोस्तों इसमें सूखा मसाला डाल देंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा। और दोस्तों इसमें थोड़ा सा सब्जी मसाला डालना, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा दोस्तों, ज़रूर डालिएगा। और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक।
अच्छे से सभी को मिक्स कर देना है और इसको पाँच मिनट कुक करना है। दोस्तों, जब तक सब्ज़ी कुक हो रहा है, तब तक हम लोग ये पोहा को अच्छे से वॉश कर लेते हैं। ये ढाई सौ ग्राम मैंने पोहा लिया है, इसको तीन चार पानी से अच्छे से वॉश करना है। पाँच मिनट हो गया दोस्तों, देखिए कितना अच्छा सब्ज़ी अच्छे से कुक हो गया है। अब हम लोग ये पोहा जो हम लोगों ने वॉश किया था, इसको इसमें डाल देंगे। और अच्छे से इसको मिक्स कर देना है। सभी को अच्छे से मिक्स करने के बाद ये लास्ट में थोड़ा सा हम लोग कट किया हुआ धनिया पत्ता है, इसको डाल देंगे। और गैस ऑफ़ कर देंगे दोस्तों। और ये कट किया हुआ नींबू है, इसका रस इसमें डाल देंगे। और अच्छे से इसको मिक्स कर देना है। देखिए दोस्तों, कितना आसानी से मटर पोहा बन के रेडी हो गया। ये सुबह के नाश्ते या शाम के नाश्ते में जब भी मन हो बना के खाइए। बहुत अच्छा लगता है दोस्तों खाने में। हेल्दी भी हो गया, टेस्टी भी हो गया। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग इसको सर्व करते हैं। तो देखिए दोस्तों, कितना आसानी से मटर पोहा बन के रेडी हो गया। सर्व करने के टाइम में दोस्तों थोड़ा सा इसके ऊपर सेव डाल दीजिएगा और थोड़ा सा धनिया पत्ता, नींबू और इंजॉय कीजिए। अच्छा लगे दोस्तों तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.